मैं आपको बहुत ईजी तरीके से windows 11 का बूटेबल को क्रिएट करने के लिए बताऊंगा। उस बूटेबल की हेल्प से आप किसी भी लो एंड पीसी या लैपटॉप में भी आप windows 11 को इंस्टॉल कर पाओगे, जो मैं आपको यहाँ पे मेथड्स बताने वाला हूँ। और आपको किसी भी तरह का कोई भी TPM या प्रोसेसर के रिलेटेड किसी भी तरह का प्रॉब्लम भी आपको यहाँ पे शो नहीं होगा।
आपको सबसे पहले Rufus के इस ऑफिशियल वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है और मैं इस ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो आप वहां पर डायरेक्टली क्लिक करके आप इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हो। ओपन करने के बाद फिर आपको इसे डाउनलोड कर स्क्रॉल डाउन करना है। अब आप यहाँ पे देखोगे आपको यहाँ पे Rufus 4.5 स्टैंडर्ड वर्जन आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर आपको सबसे पहले आपको Rufus को डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पे मेरा जो Rufus है वो यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट भी हो गया है। कुछ ही केबी का यहाँ पर फाइल है। डाउनलोड हो जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे फोल्डर वाले आइकन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपका जो डाउनलोड का जो फोल्डर है वो आपको ओपन होगा और आपका जो Rufus है आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद अब आपको यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे डिवाइस में आपको कोई भी USB device आपको यहाँ पे शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर ये आपको यहाँ पे ब्लैंक शो हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपके सिस्टम में या आपके लैपटॉप में किसी भी तरह का कोई भी USB device आपका कनेक्ट नहीं है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको एटलीस्ट 8 GB तक का आपको यहाँ पे एक USB device को आपको सबसे पहले कनेक्ट कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे मैं यहाँ पे सैंडिस्क का मैं यहाँ पे एक USB device connect कर लिया हूँ जो यहाँ पे 16 GB का है। अभी फिलहाल तो यहाँ पे 17 GB show हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मेरा जो पेन ड्राइव है वो 16 GB का है। जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। और जैसे मैं आपको बता दूँ कि आपके पेन ड्राइव में किसी भी तरह का कोई भी डेटा होता है तो आपको मैं बोलूँगा कि आप उस डेटा का बैकअप बना लीजिए, आप उस डेटा को कोई अनदर ड्राइव में आप शिफ्ट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा कि आप यहाँ पे बूटेबल क्रिएट करोगे तो आपका जो USB है यहाँ पे ये फॉर्मेट भी होगा, जो आपका डेटा है वो परमानेंटली आपका इरेज भी हो सकता है। इसलिए मैं आपको बोला हूँ कि वो इंपॉर्टेंट डेटा को आप कोई अनदर ड्राइव में शिफ्ट कर लीजिए। शिफ्ट कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको एक ISO file को डाउनलोड करना है जिस भी विंडोज़ का आप बूटेबल क्रिएट कर रहे हो। जैसे मैं यहाँ पे windows 11 का ISO file यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही मैं यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हूँ, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस ISO file को डाउनलोड कर लेना है। अगर आप यहाँ पे डाउनलोड नहीं किए हो और आप यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको करना क्या होगा, जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे सेलेक्ट का आपको यहाँ पे बटन शो हो रहा होगा और इसके राइट साइड में आपको यहाँ पे एक एरो शो हो रहा होगा डाउनलोड की ओर, तो आपको इस एरो पे क्लिक करना है और डाउनलोड वाले बटन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे डाउनलोड का ये ऑप्शन शो होगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देखोगे आपको यहाँ पे जो भी विंडोज़ को डाउनलोड करना है तो आप इस पर क्लिक करके आप उस विंडोज़ को डाउनलोड कर सकते हो, विंडोज़ 10 या विंडोज़ 11 या विंडोज़ 8.1। तो मैं यहाँ पे windows 11 डाउनलोड कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे windows 11 को सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे इसे कंटिन्यू कर देता हूँ। फिर आपको यहाँ पे जो भी वर्जन आपका आया हुआ है तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग उस वर्जन को सिलेक्ट करके आप यहाँ पे कंटिन्यू कीजिएगा। फिर आपका जो भी एडिशन वगैरह है तो आप उस एडिशन को सिलेक्ट करके फिर आप यहाँ पे कंटिन्यू कीजिएगा। और आप यहाँ पे अपने लैंग्वेज वगैरह को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे इंग्लिश US को मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, then continue कर लीजिएगा। और यहाँ पे आर्किटेक्चर वगैरह आपका यहाँ पे मैंने पूछ रहा है तो आप यहाँ पे 64 बिट आर्किटेक्चर को सेलेक्ट करके आप यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा।
और आपको कहाँ पे आपको उस ISO file को डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे उसके पाथ को आपको यहाँ पे सेट कर देना है। जैसे आप यहाँ पे रीनेम में आप यहाँ पे इसके नेम आप यहाँ पे सेट करकर आप यहाँ पे सेव जैसे ही करोगे तो वो आपका जो ISO file है वो आपका यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड किया हूँ और जैसे मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले ही सेक्शन में यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ डाउनलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब मैं यहाँ पे इसे सेव करता हूँ तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे डाउनलोडिंग का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। अभी फ़िलहाल तो यहाँ पे डाउनलोडिंग 0.0% आपको यहाँ पे दिखा रहा है। कुछ सेकंड बाद या कुछ मिनट बाद आपको यहाँ पे डाउनलोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। जो परसेंटेज वाइज है वो आपको यहाँ पे शो होने लगेगा। तो आपको यहाँ पे उस ISO file को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही डाउनलोड करके रखा हूँ, तो मैं यहाँ पे इसी ISO file को मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ। तो अभी फ़िलहाल तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ, इस डाउनलोडिंग को क्लोज़। कि यहाँ पे मैं ISO file को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे अगेन यहाँ पे सिलेक्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं सेलेक्ट पे क्लिक करता हूँ। और जहाँ पे मेरा ISO file download हुआ होगा या आपका जहाँ पे भी डाउनलोड हुआ होगा तो आपको उस पाथ पे जाकर आपको उस ISO file को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर कर आपको उसे ओपन कर देना है और आपका जो ISO file है वो आपका यहाँ पे लोड हो जाएगा। आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, लोड हो जाएगा। लोड हो जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे स्टैंडर्ड विंडोज़ इंस्टॉलेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और पार्टीशन स्कीम में आपको यहाँ पे GPT आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद फिर आप यहाँ पे वॉल्यूम टैब में आप यहाँ पे windows 11 आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए, windows 11। और यहाँ पे फाइल सिस्टम में आप यहाँ पे NTFS file system आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए, न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, और स्टार्ट आप यहाँ पे कर दीजिए। अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे एक पॉपअप आपको यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे इन सभी ऑप्शंस को आपको यहाँ पे चेक मार्क कर लेना है। ये सभी इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है। और यहाँ पे जो ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शंस है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे जो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन है, remove requirement for 4 GB RAM, secure boot and TPM 2.0। जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे आप यहाँ पे नॉर्मली तरीके से अगर आप यहाँ पे windows 11 को इंस्टॉल करते होंगे या पहले इंस्टॉल कभी किए होंगे, मैंने इस चेकबॉक्स को बिना चेक मार्क किए आप यहाँ पे इंस्टॉल किए होंगे पहले, तो आपको वहाँ पे हार्डवेयर रिक्वायरमेंट के रिलेटेड आपको वहाँ पे प्रॉब्लम शो होता है, TPM 2.0 या प्रोसेसर के रिलेटेड। मान के चलिए आपका जो हार्डवेयर है वो windows 11 के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं फुलफिल कर पा रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका जो windows 11 है वो आपका इंस्टॉल नहीं होगा। आपको वहाँ पे TPM 2.0 या प्रोसेसर के रिलेटेड आपको वहाँ पे एरर आएगा, किसी भी तरह का प्रॉब्लम आएगा। तो यहाँ पे आप इसे चेक मार्क कर दोगे तो यहाँ पे होगा क्या कि आपका यहाँ पे जो भी एरर आने वाला होगा, अगर आपका हार्डवेयर रिक्वायरमेंट आपके यहाँ पे फुलफिल नहीं भी कर रहा है तब भी आपका जो windows 11 है वो आपका इंस्टॉल हो जाएगा। तो आपको इसे मेक श्योर आपको यहाँ पे इसे चेक मार्क कर कर फिर आपको यहाँ पे इसे ओके कर देना है। Then again आपको यहाँ पे ओके करना है और आपका जो बूटेबल है वो आपका यहाँ पे क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा बूटेबल क्रिएट होना स्टार्ट भी हो गया है। क्रिएट हो जाने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे मेरा जो बूटेबल है वो परफेक्ट तरीके से यहाँ पे क्रिएट हुआ है कि नहीं और वो वर्क कर रहा है कि नहीं।
तो यहाँ पे मेरा जो बूटेबल है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, क्रिएट हो चुका है। अब आपको इसे क्लोज करना है। अब मैं आपको this PC में जाकर अपने पेन ड्राइव में दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मेरा जो बूटेबल है वो यहाँ पे हुआ है कि नहीं। जैसे आप यहाँ पे देखो कि Windows 11 की जितनी भी फाइल्स है वो यहाँ पे मेरे पेन ड्राइव में लोड हो चुके हैं। तो यहाँ पे मेरा जो बूटेबल है यहाँ पे परफेक्ट तरीके से यहाँ पे क्रिएट हो गया है। अब आपको यहाँ पे Windows 11 को इंस्टॉल करना है, तो आप यहाँ पे सेटअप वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मेरा Windows 11 का इंस्टॉलेशन से रिलेटेड आपको यहाँ पे इंटरफेस शो हो जाएगा। तो आप यहाँ पे आप Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हो प्रॉपर तरीके से। तो यहाँ पे मेरा ये बूटेबल कंप्लीट हो चुका है। और गाइज अगर आप अभी तक मेरे अनदर सोशल मीडियाज़ को फॉलो नहीं किए हो, ज्वाइन नहीं किए हो, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर ले, फॉलो कर ले। आपको सभी का लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे 2-3 फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।